जय श्रीकृष्णा दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल में आप सब का स्वाधत है दोस्तों एक और जन्म कुनले का दन लेने के साथ ही मैं आप सामने उपस के तुवाव हूँ तो यह जुनों ने दी है हेमन जी आप डिटेल मैच कीजिए नाम है उनका फुस्वू उननीस दो उननीस सो इकरान में दो पैतालिस एम गाजिया बाद हेमन जी आपकी जो ती बारा आठ उनीसो अठाजी साड़े साथ पी-म मेरट आप दुनों की जन्म कुडलिया मेरे सामने उपस्तित है आप भी देख रहे हैं देखिए राहू आपके लगन में है कुम लगन है कुम लगन के स्वामी सनी इनकी जो है वरिष्टिक लगन है स् सब्तमबा व्योग के बारे में आपने पूछा तो गुद्दूर के तू बैठे हैं सिंग रासी में और सिंग रासी के सौमी सूर्य चंदर्मा के साथ बैठे हैं करकरासी में सूर्य करकरासी में अचा फल नहीं देते पितरी दोस के नर्मान कर देते चंद्रमा के साथ में बैठ कर आमा वस्योग पनर्मान कर देते हैं मैंने वीडियो डाला हुआ है कि सुर्य चंद्रमा बैठ जाते है तो यह अभाव गरस्त जीवन रहता है कोई ना कोई दुख अवश्य रहता है जीवन में और ऐसे इंसान को दोके बहुत मिलते रहते हैं आप ही दुखी रहता है सुक्र पंचमभाव में अच्छा फल नहीं देता है सुक्र इनके भी उच्छ का ओपर बैठा है पंचमभाव में अर्थत क्रीम वाले बाव में तो राहु की दृष्टी पड़ी है साथ कमभाव पर तो यह एक पर सेप्रेशन अवश्य करवाएंगे केतु भी जहां बैठ जाता है उस चीज़ को छुड़ा देता है केत चुड़ावे एक खेत और बुद्ध के साथ में बैठा हुआ है कुम्बलगन के इसाफ से बुद्ध सही है लेकिन करकरासी होने से बुद्ध यहां रासी स्वामी के चंदरमा के सत्रू हो गए तो यह आपको अच्द पीड़ा देंगे प्रेम में और ववाहिग जीवन में तो यह अलगाव की स्थिति अवश्य पैदा करते हैं यह आपको लगा लीजिए कि 90% वियो की स्थिति बन करेंगे यह उस तक लेके जाएंगे अलगाव पैदा करेंगे और सूर्य की आपके मादा साथ चलीगी सब्तमेस है परबल मारकेस होते हैं सब्तमभाव का स्वामी और रावू सनी और सूर्य की वैसे भी कमबंदी है तो सूर्य यहाँ सेपरेशन करवा सकते हैं और वैसे भी पीडित चल रहे हैं तो एक तो पित्री दोस्का निर्मान हुआ अमावस दोस्का निर्मान हुआ तो तो यह जब पंचमा में बैठते हैं तो उस चीज़ को जब दे सकते हैं तो पेड़ी तोकर उस चीज़ को छोड़ा भी सकते हैं ले भी सकते हैं तो प्रेम में दुख का कारण आपके शुक्र और बुद्ध हैं अब जिसको कंटीन्यू करें में सूरिय सेप्रेशन का सब्कम बिल्कुल भी रहम नहीं करेंगे, कुम लगन कुपर तो आपको सावधानी से रहना होगा, सुक्र की महादसा, गुद्ध की महादसा, अंतरदशा, देवी जी के चली हुई है, तो सुक्र और गुद्ध, सुक्र इनके उच के उपर बैठे हैं, अर्था, इनके अंदर आपके प्रति दया तो रहेगी, आपके प्रति सोच रहेगा, आपके प्रति सम्मान रहेगा, लेकिन सुक्र उच को जादा देर तक टिकने भी नहीं देगा, सुम में ग्रह है, तो ये कुछ देर तक की करोद करेंगे, फिर आपके बारे मैं चा सोचने लग जाएंगे, लेकिन आपका भी इनका भी गन राक्षास है, आपका इनका देव है, नाडी अंत है, इनकी भी अंत है, वर्ण ब्रामन होने से मैं आपको बता रखा है, कि वर्ण ब्रामन होता है, तो उसको राहु पीडित अवश्य करता है, तो राहु एक बार आपको जीवन अवश्य पीडित क होती है मंगल यहां सेप्रेशन का कारिया हो जाती है तो आपको क्या करना है अब आपको इस चीज को बचाना है हम साथ रहेंगे नहीं यह पूछा है आपने तो इसके लिए आपको महनत करनी होगी वरना जो ग्रह बता रहे हैं वो अलगा खी स्थती बता रहे हैं लेकिन आप अपने सकर्म से आप अपने पूजापाट से सब कुछ सही कर सकते हैं करक आपकी करक राशी से अभी राभु जो है बारवे बाव में अर्थात मित्फुन राशी में है तो वो क्या है बारवे बाव में आता है तो चिंता इतनी देता है कि जा तब को हो सकता है नीद ना आए, कोई ना कोई कारण बना रहेगा, चिंता बनी रहेगी, तो उस चीज में आपको साथ नहीं है, बहुत ही दहरे से कारिया करना है, लेना है, तो सुक्र के कारण, अब आप देखिए, सुक्र के कारण, विच्छेद की स्थितित्पन होई है, पंचन भाव में सन हो, अत्वा, सुक्र हो, तो अच्छा फल नहीं देते, पूरुस के अर्दाताग के सुर्य की महातसा, इस तरी के सुक्र की महातसा चली हुई है, एक दोने मुक्ते, ये दोनों अतीश अत्रू होते हैं, तो ये भी वैचारि मत बेदूत्पन करें, तो ये रही आर्टिक्मि होना चाहते हैं, तो उस चीज को आपको बना के रखनी है, तो आपको मेनत करने होगी, एक तो गोरी संकर उद्राक साफ धरन करें, दुर्गा सबस्ति का पाट करें, मैंने विल्यो बना कर डाला हुआ है, आप आई बटन दबाईए, और आपको मिल जाएगा दुर्गा सब सम्मान करें, यसे आपके घर में जो भी बड़ी इस्त्रिय है, मा है, भुआ है, दादी है, आजपर इसके जो भी है, उन सब को उठकर प्रणाम कीजिए, उनका सम्मान कीजिए, उनका आशिरवाद लीजिए, माता दुर्गा को सुकल पक्च के पंदरा दिन तक भोग लग सुकल पक्च जो भी आते, जो अभी सुकल पक्च चले हुए हैं, प्रत्मा तिती से, पुरुनिमा तक आपको माता जी को अलग-लग भोग लगाए हुए हैं, मैंने वीडियो भी डाल रखी है, आप देख सकते हैं, उससे भी आपको बहुत जल्दी, बहुत अच्छा पोज हो जाएं, आप साथ में रहें, और सूर्य अश्टक का पाट करें, क्योंकि सूर्य की महातासा चली हुई है, सूर्य की अतरतासा चली हुई है, तो सूर्य अश्टक का पाट अवश्य करें, लाल डाल का अद्दान करें, और लाल डाल है, नमक है इंची जों का अद्दान कर मात तरोगा को सरिंगार सामागरी और व inboxतर आदि जो इस्ठियोग के उठें वापतान किजिये कर्णियत आशिरवाद लीजिए फिर देखें चमतकार आप का कैसे सब कुछ सही हो जाता है और नबरात्री आ रही है नवरात्री में किस अध्याय का जाप किया जाए ताकि आपको जीवन में आने वाली परेशानिया है वो भी खतब हो जाए और आप दोनों कभी भी अलग नहीं होंगे नवरात्री में तो आप जुड़े रहिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों को आप जोड़िये टारगेट बनेए ज्यादा से ज्यादा आपको लोगों को जोड़ना है ताकि वो ज्यान का प्रसके क्योंकि भी पित्री पक्स चलने वाला है उसके बारे मैं वीडियो ज्यादा वीडियो को लोगों तक हो जाए फेस्बुक पर वाटस अप पर इंस्ट्रग्राम पर आप सेर कीजिए ताकि सब लोगों को फाइदा मिल सके फिर हाजिर होंगा जैश्री कृष्णा स्री रागे